नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel IAIT smart learn में। यदि आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को अवश्य देखिए। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीके के कुछ महत्वपूर्ण सवालों के बारे में, जिसके जवाब आप शायद ही जानते होंगे। यदि आप इन सवालों के जवाब जानते होंगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य दीजिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला सवाल है, विश्व में सबसे ज़्यादा पानी किस देश के पास है? आपका ऑप्शन है ए भारत के, बी जापान के, सी ब्राज़ील के, डी मालदीव के। आपका सही जवाब होगा सी ब्राज़ील के। आपका अगला सवाल है, पृथ्वी की जुड़वा बहन के नाम से किस ग्रह को जाना जाता है? आपका ऑप्शन है ए शुक्र, बी मंगल, सी बुध, डी बृहस्पति। आपका सही जवाब होगा ए शुक्र ग्रह को। आपका अगला सवाल है, भारत का प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए आज़ाद विचार, बी विचार व्यक्ति, सी उदंत मार्तंड, डी उड़ान। आपका सही जवाब होगा सी उदंत मार्तंड। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में आधार कार्ड नहीं बनता है? आपका ऑप्शन है ए केरल में, बी असम में, सी तमिलनाडु में, डी कश्मीर में। आपका सही जवाब होगा डी कश्मीर में। आपका अगला सवाल है, किस देश के लोग भारत नहीं घूम सकते हैं? आपका ऑप्शन है ए नेपाल, बी उत्तर कोरिया, सी इजराइल, डी पाकिस्तान।
आपका सही जवाब होगा बी उत्तर कोरिया के। आपका अगला सवाल है, कौन सा एकमात्र सांप अपना घोंसला बनाता है? आपका ऑप्शन है ए किंग कोबरा, बी अजगर, सी पाइथन, डी एनाकोंडा। आपका सही जवाब होगा ए किंग कोबरा। आपका अगला सवाल है, विश्व का दूसरा ताजमहल किस देश में है? आपका ऑप्शन है A Nepal, B Sri Lanka, C Indonesia, D Bangladesh. आपका सही जवाब होगा डी बांग्लादेश। आपका अगला सवाल है, ऊंट किस देश का राष्ट्रीय पशु है? आपका ऑप्शन है A Saudi Arab, B Kuwait, C Singapore, D Myanmar. आपका सही जवाब होगा बी कुवैत। आपका अगला सवाल है, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए दूध, बी अंडा, सी चावल, डी सोयाबीन। आपका सही जवाब होगा डी सोयाबीन। आपका अगला सवाल है, गोल्डन सिटी के नाम से किस नगर को जाना जाता है? आपका ऑप्शन है ए जयपुर को, बी जोधपुर को, सी अमृतसर को, डी जबलपुर को। आपका सही जवाब होगा सी अमृतसर को। रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, पाकिस्तान का राष्ट्रीय फल क्या है? आपका ऑप्शन है ए अंगूर, बी आम, सी संतरा, डी लीची।
आपका सही जवाब होगा बी आम। आपका अगला सवाल है, भारत का स्वर्ग किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए कश्मीर को, बी दिल्ली को, सी मुंबई को, डी राजस्थान को। आपका सही जवाब होगा ए कश्मीर को। आपका अगला सवाल है, किस देश में कपड़ों पर अखबार छपता है? आपका ऑप्शन है A Bhutan, B Spain, C France, D Germany. आपका सही जवाब होगा बी स्पेन। आपका अगला सवाल है, मोहिनीअट्टम किस राज्य की लोक नृत्य है? आपका ऑप्शन है A Kerala, B Tamil Nadu, C Orissa, D Gujarat. आपका सही जवाब होगा ए केरल। आपका अगला सवाल है, कौन सा फल हम हवाई जहाज में नहीं ले जा सकते हैं? आपका ऑप्शन है ए केला, बी अनार, सी नारियल, डी आम। आपका सही जवाब होगा सी नारियल। रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है जो बाघ की तरह आवाज़ निकालता है? आपका ऑप्शन है ए चील, बी कोयल, C bittern, D hummingbird. आपका सही जवाब होगा सी बिटर्न। आपका अगला सवाल है, लाल मिर्च किस राज्य में सबसे अधिक पैदा होती है? आपका ऑप्शन है A Tamil Nadu, B Andhra Pradesh, C Kerala, D Rajasthan.
आपका सही जवाब होगा बी आंध्र प्रदेश। आपका अगला सवाल है, दिल पक जाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपका ऑप्शन है ए अच्छा लगना, बी प्रेम न होना, सी कष्ट पहुंचना, डी अत्यंत प्रीत होना। आपका सही जवाब होगा डी अत्यंत पीड़ित होना। आपका अगला सवाल है, काला सेब किस देश में पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए भारत देश में, बी चीन देश में, सी नेपाल देश में, डी पाकिस्तान देश में। आपका सही जवाब होगा बी चीन देश में। आपका अगला सवाल है, भारतीय नोटों पर गांधी जी से पहले किसकी फोटो हुआ करती थी? आपका ऑप्शन है ए ट्रैक्टर की, बी हंस की, सी शेर की, डी अशोक स्तंभ की। आपका सही जवाब होगा डी अशोक स्तंभ की। आपका अगला सवाल है, विश्व का ऐसा कौन सा देश है जहां एक भी नदी नहीं है? आपका ऑप्शन है ए चीन, B Bharat, C Saudi Arab, D America. आपका सही जवाब होगा सी सऊदी अरब। आपका अगला सवाल है, किस सब्जी को खाने से दांत साफ होते हैं? आपका ऑप्शन है ए करेला की सब्जी, बी आलू की सब्जी, सी सोयाबीन की सब्जी, डी पपीता की सब्जी।
आपका सही जवाब होगा डी पपीता की सब्जी। आपका अगला सवाल है, कौन सी चीज़ गर्म करने पर जम जाती है? आपका ऑप्शन है ए साबुन, बी अंडा, सी दूध, डी सोना। आपका सही जवाब होगा बी अंडा। रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, महात्मा गांधी जी के पत्नी का क्या नाम था? आपका ऑप्शन है A Kasturba Gandhi, B Indira Gandhi, C Lalmuni, D Sheila Dikshit. आपका सही जवाब है ए कस्तूरबा गांधी। आपका अगला सवाल है, कौन सा फूल 12 साल में एक बार खिलता है? आपका ऑप्शन है ए गेंदा का, बी गुलाब का, सी चमेली का, डी नीला कुरिंजी का। आपका सही जवाब होगा डी नीला कुरिंजी का। आपका अगला सवाल है, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कहाँ पर होती है? आपका ऑप्शन है ए हाथ में, बी कान में, सी नाक में, डी दांत में। आपका सही जवाब होगा बी कान में। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा मंदिर है? आपका ऑप्शन है A Kerala, B Assam, C Tamil Nadu, D Varanasi.
आपका सही जवाब होगा सी तमिलनाडु। आपका अगला सवाल है, प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? आपका ऑप्शन है ए 18 वर्ष, बी 21 वर्ष, सी 35 वर्ष, डी 25 वर्ष। आपका सही जवाब होगा डी 25 वर्ष। रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में लोग सांप के तेल से सब्जी बनाते हैं? आपका ऑप्शन है A Kerala, B Sikkim, C Orissa, D Chhattisgarh. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सिक्किम। आपका अगला सवाल है, कौन सा पक्षी कभी घोंसला नहीं बनाता है? आपका ऑप्शन है ए उल्लू, बी तोता, सी कोयल, डी कबूतर। आपका सही जवाब होगा सी कोयल। आपका अगला सवाल है, पाकिस्तान देश का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? आपका ऑप्शन है ए मोर, बी हंस, सी तोता, डी चकोर। आपका सही जवाब होगा डी चकोर। आपका अगला सवाल है, पेड़ पर लगने वाला सबसे बड़ा फल कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए केला, बी नारियल, सी कटहल, डी पपीता।
आपका सही जवाब होगा सी कटहल। रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, किस देश में लड़की से शादी करने पर वहां की सरकार सरकारी नौकरी देती है? आपका ऑप्शन है A Singapore, B Japan, C Iceland, D Saudi Arab. आपका सही जवाब होगा सी आइसलैंड। आपका अगला सवाल है, चांद पर पानी की खोज सबसे पहले किस देश ने की थी? आपका ऑप्शन है ए पाकिस्तान ने, बी भारत ने, सी अमेरिका ने, डी चीन ने। आपका सही जवाब होगा बी भारत ने। आपका अगला सवाल है, भारत का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए कच्छ जिला, बी लेह जिला, सी जैसलमेर जिला, डी बीकानेर जिला। आपका सही जवाब होगा बी लेह जिला। आपका अगला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय रंग कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए लाल, बी हरा, सी पीला, डी केसरिया। आपका सही जवाब होगा डी केसरिया। आपका अगला सवाल है, किस देश के लोग सांप खाते हैं? आपका ऑप्शन है ए चीन, B Bharat, C Japan, D Pakistan.
इस सवाल का जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और किसी भी सब्जेक्ट का तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन अवश्य कीजिए। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेती हूँ। फिर मिलूंगी ऐसे ही प्रश्नों के साथ अगले वीडियो में।